ओम ज्ञानत मिरांधस्य ज्ञानन जनुशलाकया चक्षूरन मिलितं येना तस्मई श्री गुरुवे नमहा श्री चाहितन्य चाहितामृत अंकरिल्ला चैप्टर 7 प्रियार संख्या 54 55 तो कैसे वहल बड़ सोच रहे हैं कि मैं तो एक महान वैश्ण हूँ और वैश्ण दर्षन के सारे सिध्धान्तों को सीख चुका हूँ इसलिए भागवत कार्थ समझ सकता हूँ और बहुत अच्छी तरह इसकी व्याख्या भी कर सकता हूँ यही है कि मैं कर सकता हूँ I am capable कई बार मैं कहते हैं कि यह सेवा मैं नहीं कर पाऊंगा I am not capable इस कार्थ ह है कि मैं किसी चीज के लिए capable हूँ और किसी चीज के लिए capable नहीं हूँ वास्ता हूं मैं हम लोग किसी भी चीज के लिए capable नहीं है जो भी शक्ति हमारे अंदर है वो भगवान से आती है इसलिए हम गुरू के प्रसनिता के लिए भगवान के प्रसनिता के लिए आगे अपना सर्वस्व लगाते हैं तो हमारे अंदर कैपेबिलिटी आ जाती है तेशाम सततयुक्तानाम भजदाम पृति पूर्वकम ददामी बुद्धियोकम तम ये नमाम उपियंतिते कि जो मेरे भजन में लगता है मेरी शद्धा भक्ती में लगता है निरंतर लगा रहता है मैं उसको नेसेसरी स्किल्स और नॉलेज और ज्ञानम प्रुवाइट करता हूँ कि इसलि這 जो भी हम कर पा रहे हैं वास्ताव में भगवान का बल मैं हूं थ 10 twins 1 नी ऐक किन डीक जो भी हम कर भी पा रहे हैं वह भी ख्रुरें की किर्पा से कर पा रहे है concentRana मान यह इसलिए यह कहना भी उचित नहीं है कि हम यह नहीं कर पाएंगे और यह कहना भी अनुचित है कि हम यह कर पाएंगे यदी हमें वैश्राओं की करपा मिलेगी गुरू की करपा मिलेगी भगवान की करपा मिलेगी तो हम कर पाएंगे नहीं तो हम नहीं कर पाएंगे इसलिए कह मैं प्रवचन दे सकता हूं यह सारे इसी तरहें के विचारें बठे रमाने थे एई चिलग दीरगगर्व प्रभूरवचन शुनी से हाई लग खर्वत वल्लव भठ के मन में ऐसा गर्व दीरगगाल से चल रहा था किन्तु जब उने शी चैतने महावरू का अपदेश्दना तो उनका गर्व चूर-चूर हो गया भी जो पीछे इतने चैतने महावरू ने तने डीप नौलज़ज़ दी क्या है किसको प्रेम कहते हैं प्रेम वास्ता में क्या है गोपियों के प्रेम किसको कहते है उद्धव और सच एन इंटेलिजन परसन के भगवान उससे राय लेत जो द्वार का धीश के परसनल काउंसलर है तो उद्धव कहता है गोपिया जो मेरे पर पैर रखेंगे ता मेरा उद्धार होगा तो यह सारे कथनक सुनकर वल्लव चारेगा गर्व जो है चूर-चूर हो गया परबुर मुखे वैश्णवाता सुनिया सबार भटे रा इच् चैतले महापुरू के मुख से इतने सारे भगतों की शुद्ध वैश्णवाता के बारे में सुना तो तुरंत उनकी इच्छा उन समके दर्शन के लिए हुई यही लाव है श्रावन का हमने सुना था की श्रीमत भागवतम में कि किस परकार से कौन वैकुंट में नहीं जात करने के लिए दर्शन जानने के आवश्रत है कि तब हम दर्शन ब!? इसलिए हैं जैसे उन्हों ने इन वैशनों के बारे में सुना तो उनकी तुरहन इच्छा होई ना अनुसमत दिहां जी है विंदवन में यह यह इसी जगाय वो ऐसी जगाय यह है तो हुँदा रे हमें भी जाना सही है बट कहते हैं कहां रहते हैं लोग मैं उनको दर्शन किस तरह कर सकता हूं और दर्शन करके क्या करना है दर्शन करके टिक नहीं लगा देना है हम हो आए गोवा में भी हम हो आए कन्या कुमारी में भी हम हो आए सारे डलहौजी में भी ठिक मारते जा रहे हैं लेकिन उससे लाव क्या हो रहा है यह कुश्शन हुञ इसले उसका लाव क्या हो रहा है। दर्शन करने का लाव तब है जब उस दर्शन से पूरे जीवन भर उसकी प्रैक्टिस करी है, क्योंकि बगवान का गुरुगान कैसे सुना जाता है, कैसे करा जाता है, उनकी आरती कैसे करी जाती है, उनको परणाम कैसे करा जाता है, इच से प्रैक्टिस, क्योंकि जो फाइनली बगवान हमारे साभी को अधभुद घटना होगी एक उस साधहन घटना नहीं होगी उसके लिए प्रिपेर करना पड़ेगा एक शादी में ख्या बोलें उन लोगों को जो दूला और दूलन परस्नल लाइफ में उनकी कोई हैसियत नहीं होती है हम सभी क कि कोई ऐसी थी नहीं जितने की बना दी जाती है है और वह बस एक माला डालने के लिए दोनों तरफ औरे पूरे साल प्रैक्टिस करी जाती है पूरे साल ते नहीं चैनी क्या वह भा जार आहा कर रहा है, У जब ये इतनी हमारी प्लिवन को सकते हैं, जब भगवान का दर्शन होगा उसके लिए कितनी प्रैटरिस करने के आवर शक्ता है जुवe एक हुषिसता है, जे बहु तो इसलिए पूरा जीवन ही भक्ति में लगाना पड़ेगा तो यहां पर जब इनोंने श्रावन किया चैतने महापुरू से तो इनके अंदर जबरदस इच्छा पैदा हुई उन वैशनों के दर्शन करने ही तो हमें भी अपने लालसा को इतना बड़ा देना है तब तक भक्ति करके शरवन करके कि उस मुमिंट को हमें हमेशा ध्यान में रहे संधार में लोhn मिर्ट्य Freeze को पसंद नहीं करते हैं लेकन वैशनों लॉण दो कहते हैं जब तक भगमान के सेवा है यहां पर आएंगे क्या अद्बूत महाल है जगह जगह से वैशनम महान वैशनम सब एक दम से चलते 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 एक ही जगह पर आजाएंगे कितना भाग के शाली हो एक ती जो इस प्रगार से रत्यात्रा में आए इन अनेक अगल जगह जगह के भक्तों के दर्शन एक ही जगह पर कर पाएंगे इस समय वे सब यही रह रहे हैं आए वह आप उनके आवास विबिन स्थानों में हैं यहीं आप उन सब के दर्शन कर सुगोंगे और जब ते समय ने का दर्शन का मतलब होना चाहिए दर्शन से लाभानवित होना उनसे सुनकर उनकी से शेवा करकर समय कि दर्शन के लाभ है तरशन के वेल बादना है देखके नहीं हे चले ओधि अगले इया यह वाले ग्दाम भी देख लिए अमेरे जहां भक्त रहते हैं हम पता निए कौन के धामों की बाते कर रहे हैं जहां भक्त रहते हैं हम पता निए कौन के धामों में जाने का प्रयास कर रहे हैं हम पता निए कौन के धामों में जाने का प्रयास कर रहे हैं अभी कर दो हो गए तीन हो गए चार हो गए परावर उसके ब प्रभुजी वहां की जगनातपुरी के तो परसाथ जबरदस है उनका वहां का बहार मिलता है को उसका नाम है मैं भी नाम बूलियां उसका एक दुकान बहुत फेमस खाने वाली जो भी है बंगाली स्वीट समझ लीजे वहां की वह दुकान बड़ी फेमस है माथुरा के वह दूसरा बड़िवासी है वह बड़ा फेमस है वैरी सारे धाम की उनके पेशलिटी पदा दी यह ऐजीन धामों में तो इसलिए दursan का क्या लाव है ऐसे दursan का हमें अमेशा सोचना ची आपको दॉते हो आप दर्सन के लावत हो अब तो होता है लेकिन अल्ट्िमेटली वह डिवोशन आप ने डर्सण की यह लाव होना चीह हमें Lecti करने की प्रेणा मिले और ए भक्ति करनी प्रेंआ इसलिए दर्सन करते हैं वो इंसुलेटर रहने है इन पूँदाना। आइन की यह सोचके दर से मुझे परभावित होना है मुझे कुछ अबजर्व करना है और वो करने का प्रणər करना है इस यात्रा में इस आत्रह में बहुत सारे वैशना हो आएंगे, मैं क्लोजली उनके गुणों को अवजर्व करूंगी, और फिर उसके अनुसार जीने का प्रयास करूंगा, लेकिन हमारे लेंस लगे होता हैं कमियां देखने के, हमें अनेही का नेका में, तो अपना नुपसान लाता है, उसम क्या लाव यह कहने का मतलब है, चाए तीवत्के, चाए वैशना होगे, तब भटकाय बहु विनाय वचन बहु दैन्यकरी प्रभुर खेले निमंत्रण, तत पर आत्यांद विनाय तता दीनता पूर्व वल्लव भटने इश्री चैतन महापुरू अपने घर पर भोजन करने के लिए निमंत्रित किया, बड़ी दीनता पूर्व किया, काफी परिवर्तन आ चुका था, फिर भी देखते हैं क्या होता है, आरत दिन सब वैशनाव प्रभू स्थाने आईला, सब सने महाप्रभू भटे मिलाईला, अगरे दिन जब सारे भट, सारे भग्त, चैतन उन्हें उन सब से वल्लब भट का परिचय कराया, वैशनावे रज तेज देखी भटे रचमतकार, तासा बार आगे भट खद्योत आखार, वे उनके मुखमंडलों के तेज को देख कर चकित थे, निसंदे उन सब के बीच में वल्लब भट एक जुगनू जैसे लग रहे थ जुगनू के वल रात को चमकता है, हलका सभी सभी उजाला हो जाता है, जुगनू को पता नहीं चलता है कहा गया, तो इसके लाइट जो बड़ी काम होती है, जो रातरी में चमकती है, तो इसी तरह से बता रहे हैं कि जो ऐसे जुगनू लग रहा था इन सब के सामने, वो आधारन सा जुगनू लग डाता, जो अपने आपको इतना समझता था इस से पहले, उनको देखके, उनके चहरों को देखकर, उनकी प्रसंडता, उनके दैननिता को देखकर, उनके दासत्त्तों देखकर ये चखित रहे है, तब भट बढ़ु माह, प्रसाद आनाहिला, गण सहा महा प्रभूर» भोजन कराया, पर भल्लब भर्थ प्रचुर मात्रा में भगवान जगनासी का प्रसाद ले आए, पर उन्होंनि शुछत्न महा प्रभूत तो उनके संगियों को अच्छी तरह से भोजन कराया. तो अक्सर यहाई पुर्था थी के जगनाजी का प्रसाद लाया जाएगा और सब्सक्राइब पर्मानंद पूरी संग के सन्यासी रगण एक दिके वैसे सब करीते भोजन परमानंद पूरी हित्यादी श्रीक चैतने महापनू के सारे सन्यासी संगी एक और बैठ गए और सब प्रसाद प्राप्त किया तो सन्यासी लोग ये कल्चर है कि हम कैसे सीनियर्स को रिस्पेक्ट दें तो इसलिए उनके लिए अलग से व्यवस्ता करी गई वहाँ पर सन्यासी लोग बैठ गए अध्वेत नित्यानंदर आए पाश्वे दुई जाना मध्य महाप्रभु वसीला आगे पाचे भक्त गळ फिच्चातने महाप्रु समस्त भक्तों के बीच बैठ गए अध्वेत अचारे तद नित्यानंदर प्रभु महाप्रु के दोनों और बैठ गए अन्य भक्त महाप्रभु के आगे और पीछे बैठ गए गोलेरा भक्त यत कही ने न पारी कही थे न अंगने वसीला सब हैं सारी सारी बंगाल के सारे भक्त जिनकी गिंती करने में मैं समर्थ हूं आंगन में पंक्तियों में बैठ गए प्रभुर भक्त गान देखी भटे रचमतकार प्रते गस्ता बारे पदे कहिले नमस्कार और वल्लब भट ने जब ये द्रिश्य देखा तो उसके आश्यरे का ठीकाना नहीं रहा है और भक्तिवाश उन्होंने उनमें से हर एक के चर्ण कवनों पर नमस्कार निवेधन किया तो ये भी बहुत अच्छी बात है हमारे पुराने कर्मों के नुजार हमारे पुरानी बुद्धी के नुजार हमारे अंदर इगो होता है लेकिन जब हम इस प्रकार का दर्शन सुनते हैं तो हमारे इर्दय में परिवर्तन होना चाहिए तुरंत अपने इर्दय को बदलने का प्रयास करना चाहिए ये तुरंत अभी इन्होंने क्या गिया सबके चर्णों पर नमस्कार करने लगे ये जानते हैं कि उनकी च राघव दामदर स्वरूप दामदर जग्दानंद काशिश्वर तता शंकर ने राघव तता दामदर पंडित को साथ लेकर प्रसाद वित्रण का कारे भार समभाला तो इन समने क्या किया प्रसाद वित्रण का कार समभाली है महाप्रसाद वल्लब भट बहु अनाहिला प्रभु सह सन्यासिगण भोजन वसीला वल्लब भट भगवान जगनात को अर्पित धेर सारा प्रसाद ले आए और इस तरह सारी सन्यासिखाने के लिए चैतने महाप्रभु साथ-साथ बैठ गए प्रसाद पाये वैश्नवगण ब सारे भर्मान में उध्यगण गौंजने लगी और इस प्रकार से उन्होंने प्रसाद के अंदर हरी को देखा और प्रसाद को आइटम ना समझ कर हरी का प्रसाद समझ कर खाया, जब महारे अंदर जायेगा तो हमारे सारे गंदे कि इसलिए बार बार हरी हृरी ह्यारी काईनों ने उच्छारन किआ मैंदा आघे और विए वें कार्ट। मेंने काटून नेटवर्क के आट कार्टून नेटवर्क नहीं चलाया गया जो क्या करें प्रपुवर्क उच्छारन rum चले वह हैं और एक दिन कार्टून में बंदोकर कवर में मर जाएंगे। उससे पहले हमें बदलना होगा। प्रसाद पाते हुए क्रिष्ण चेतना करनी होगी। इस तरह अत्यांत सुख ही हुए। यह है सुख का एक ज्यानी वेक्ति है। बहुत इकता में संपन्द वेक्ति हैं। लेकिन उसुख नहीं प्राइब आप देखो कि नीजी जीवन को बाहर से बहुत अट्रेक्टिव लगता है चमकतावा लगता है। लेकिन जब नीजी आजकल गरीब लोग कमाते हैं। अमीर लोग जादा आते हैं। अमीर लोग जादा डिप्रेशन में हैं। इसलिए वह इसकौन के प्रवचनों में तुरंद हो है। यह सही कह रहे हैं प्रभुजी। तो ऐसा है। उनको उसे सुख नहीं मिलता है। और यह वैसे ही व्यक्त आरम भिला पुर्ववत सात संप्रदाय पृतक करिला। रत्यात्रा के उत्सव के दिन श्री चैतने महापुरु ने संकीरतन प्रारम किया। और पहले कि तरह सात टोलियों में उन्होंने अपने को बाढ़ दिया। अद्वयत नित्यानंद हरी दासवा क्रेश्वर श्रिव प्रभु हरिदास ठाकुर वक्रेश्वर पंडित श्रिवास ठाकुर राघव पंडित गदाधर पंडित। इन लोग ने सात टोलिया बनाली नाचने लगे। चैतने महापुरु हरी बोल किरतन करते हुए एक टोली से दूसरी टोली में विच्रण करने लगे। चौध्यमा हर टोली का एक एक नर्तक था जिसके प्रिमाविष निर्त से संपुन ब्रह्मांड आपलावित हो था। और वल्लबबबट के लिए सब कुछ एक तरह से नया था। क्योंकि अभी तक उन्होंने केवल डिसकॉशन्स किये थे आईए चर्चा करें। चर्चा के साथ ये सब कि ये बड़ी जरूरी है संकीर्टन इस संसार का इस युग का मुख्यांदोलन है संकीर्टन करना उसमें निर्ते करना। तो ये नोने देखा देखी वल्लबबबटेर हैलच मतकार आनंदेविभल नाही आपने संभाल। और ये सब देखकर आपने में खोए हुए थे, खो गए हुए सब को देखे तब महाप्रभु सवार अनित्य रखिला, पूर्ववत आपने निर्ते खरीते लागिला। तब श्री चैतना महापुरु ने सब का निर्ते रुखवा दिया और पहले की तरह स्वाय मन नाचने लगे। प्रभूर स सौंधर्य देखी आर प्रेम उदाया, एईत साक्षात क्रिष्ण भटेडा हैलनिष्चाया। श्री चैतना महापुरु के सौंधर्य तथा उनके प्रेम आवेश का उदे देखकर वल्ला वबटने निश्कष निकाला निसंधे ये भगवान क्रिष्ण है। तो इस प्रकार पहचान जाता है। जो मूर्ग हैं वो भगवान को एक साधरन मनुष से मांगते हैं। उनका क्या है? मूड है, मूड मती है। साधरन व्यक्ति कहते हैं, कौन है? पंसी बजाने वाला। लिक्न ऐसे भगवान चैतने महापुरु को भी लोग समझ नहीं पाते हैं। कई सारी प्रेम में दू वे रहते हैं। तो यह अधूरा सत्य है, क्योंकि वो साक्षात क्रिष्न हैं। लेकिन भगत लोग इसको पहचान जाते हैं। यह कोई और नहीं है। इतना प्रेम नौट पॉसिवल। एमत रत यात्रा सकले देखिला प्रभूर चारित्र भटेर चमतकार रहला। और इस तरह में वल्लब भटने राथयात्रा का उत्सव देखा, विश्री चैतने महापुरु के चरित्र से चकित थे। यात्रा नंतरे भटयाई महाप्रभु उस्थाने प्रभू चरने कीचु कईला निवेदा ने रथ्यात्रा के समाफ्तोने के बाद एक दिन वल्लब बठ्षी चैतने महापुरू के निवास्थान पर गए और उनके चाड़कालों पर एक विंती की क्या विंती करी फिर से वही भाव आ गया भागवतेर टीका किछु करी अचे लिखन आपने महाप्रभु यदि करेनश्रवन मैंने श्रमत भागवत पर कुछ टीका लिखिये किरिपया करके आप इसको सुनेंगे कि चुनली आदमी शुनाना चाहता है इसका मितलब वह अपने लेखनी और क्रीएशन को दिखाना चाहता है लेकिन वो किसको दिखा रहा है महाप्रभु थो पुला मैंने को टीका लिखिये क्या आप इसको सुनेंगे प्रभु कह भागवत आर्थ भुझी नपारी भागव प्रकार का हिंट भी था जो बट्टाचारे को समझना था अभी तनी सारी नौलिज दी थी तना कुछ दिखाया था लेकिन फिर भी हमारी जो विद्वता है जाती नहीं हमारे अंदर से जो आपनी थोड़ा सा इंटेलिज जाता है समाज में एक्सपीरियंस तो जाता है चीज़ों को जान जाता है वो हर जगे अपनी विद्वता दिखाना चाता है अपनी राय पूछी जाए या ना पूछी ज अपनी राय जरूर देना चाहता है दूसरों की बात कभी नहीं सुनना चाहता है यह उसके लक्षन है जो अपने एक्सपीरियंस को से भल चल गया है घमंड सर पे नाच रहा है इसलिए वह अपनी बात को हमेशा सही मानता है तो यहां पर बल्लब बट्ट चारे इतना कुछ द साथ रही नहीं जिए वसी-क्रिश्च्ण करीए रहाने संख्या नाम पुर्ण मोराण ही रात्री दीनए में मात राद बर बैठकर मैं धिन बर बैठकर की पहईतनर नांका जब करने काप्रायत ऊठ्म करता हूं रात-दिन ऐसा करता हूं तो भी मैं नियत संख्या पूरी नहीं कर पाता है अपने नाम जब नहीं पूरे कर पा रहा है कई बार हम जब करते हैं शाम को या कभी लोग करते हैं तो लोगों का मतलब है कि माला पूरी होने के बाद माला उठानी क्यों है और कोई माला करता हुआ दिखे करें माला पूरी नहीं तो ऐसा विचार बन क्रिश्ण थैंग क्रिश्ण इंगर अपनी विचार हमने अपनी आइडिया दूसरे को नहीं बेचा और बेज के वो इंप्लिमेंट नहीं कराया तो ऐसे लगता है यहां कुछ अटक गया बटी बेचे नहीं सुझाती है जैसे सच में खाना अटक जाता है तो फिर बार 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 चैदने महापरु ने फिर पीछे बढ़ते है नहीं कृष्ण नाम के बारे में तो लिखा है सुन तो लें ज़रा उसको प्रभु कहे कृष्ण नाम बहु अर्थ ना मानी शाम सुंदर यशुदा नंदर एही मातर जानी महापरु ने उसको दो टूप आंसर दे दिया क्या करिए व्याख्या आपने तोड़मरोड के आवशक्ता नहीं है करश्न पूचने वाला प्रश्न पूच रहा है पांच मिनेट उग Muhy समझ नहीं है प्रश्ण आया क्या क्योंकि प्रष्ण नहीं पूच रहा है वह आनए जो़्ध दिखा रहा है कि मैंने क्या समझहा प्रश्न क्या है वही confused रहे कि प्रश्न क्या है और कई त्यृट क्या होते हैं बता रहे हैं पांच मिंट्र ऋगए दस मिंट्र ओगए सनुज निहीं आए कि बताया क्या जादा बोलना दिखाता है कि अब दिखाना चाहर है छी Laurie यहां पर महाप्रभु कहते हैं कि कृष्ट के पवित्र नाम के कई अलग-अर्थ मैं सुईकार ही नहीं करता हूँ मैं इतना जानता हूँ कि बवान कृष्ट क्या है शाम सुंदर है यशोदा नंदन है बस मैं इतना ही जानता हूँ क्रिश्ण के पवित्र नाम का एक मात्र ताथ पड़े है कि वो तमाल विक्ष्षी तरह गहरे नीले हैं शाम सुंदर है तमाल विक्ष्ष गहरा नीला होता है इसको विंदावन के प्रांगन में आंगन में आप देखते हैं तमाल विक्ष्ष लगा है वही है तमाल और कदम में जो होता है वो उसका complexion साफ होता है गोरा होता है इसलिए लिए तो अनम का मतलब है कि वह बूर विर्खित है और मां य क्रिष्न क्रिष्नें का आत्म हैं करिष्नें के परमात्मा हैं क्रिष्णें यह हैं किसल्एक शर्वतर व्याप्त हैं क्रिष्णें mai कुछ नहीं गृच्ची एशुद्ानन्दन है क्या है Yishud nombreux अके बैटें उनकी माँ भी है कोई भगवान की माँ कैसे हो सकती है शाम रंके हैं ओ काला कलूटा बैगल नूटा ऐसे कैसे हां तो मूर खलो गए समझ नहीं पाने है उसको इसलिए यहां चैतने महापरु के रहे हैं कोई और मतलब नहीं भाई शाम सुन्दर शाम अपरना के हैं इतने इस क्या से कुरूप हो सकते हैं जो कुरूप है वह भगवान नहीं हो सकता कोई बहार रूप में भी आयते तो बढ़े सुन्दर लग रहे हैं कि हम सोच संदर है शाम सुन्दर है यह शुदानन नने यह शुदा मां को मां अपना बनाया है क्योंकि उनका भाव इतना अच्छा यही मतलब है बस तुमने क्या व्याख्या करिए यही अर्थ आवी मात्र जानी है निर्दार आरस अर्व अर्थे मोरन नहीं अधिकार मैं बस इतना ही जानता हूं बस यह दो चीजे शाम सुंतर रिष्ट अंदन और कोई अर्थ नहीं जानता हूं और नहीं मुझे समझने की क ही सारी लोग और कई बार सइसे अंपने क्लासिघ में पढ़ते थे दुरूभाग्या में पादा हूए हम लोग ना कल्यूख्या में प्याए करम अच्छे नहीं थे गुरुकूल में पढ़ते ऐसे श्कूलों में पढ़े जहां पर ऐसे ऐसे जुए नौवल होते थे कि क्या चाहरा है बता है हिंदी इंग्लिक्स पढ़ रहे हैं समझ में नहीं आ रहा है कहना क्या चाहरा है हम ऐसे गरंत तो नहीं है जो भी है वह लिट्रेचर रभिश कूड़ा इस लिट्रेचर का क्या लाब और हर आदमी ऐसी पेंटिंग मना चाहता है हम एक कैण्वस लो उस सारे कलर ऐसे पोड़ दो उसके वाल बता हो चला मैंने क्या बनाए फिर बता देखो देखो इसके अंदर एक स्ट्री है यह यह वरोर यह उसके इमोशन है अब सब को समझ में कुछ नहीं आ रहा है केवल ऐसे ऐसे हो रुका है देखने वाला भी कहता है कैसे बोले हो कि समझ नहीं आ रहे है क्योंकि मूरक था धूज जाएगा ऐसा होता है अब बाकी और ने इसी बोला सा समझ में किसी के नहीं आया है लेकिन मूरक कौन सावित हो लेकिन लेकर जो मुर्क साभित होता है वही बढ़ीया student बनता है नहीं आया समझे बताईए ज़रा क्या मतलब है नहीं पाइंटर समझा रहा है यहां देखिए और तो रो रही है यह यह तेकनोलोजी यह कर रहे है यह पूरा जानाट मतलब जहाँ कुछ समझनाएं, है कि नीए असे ही, कि समझनाएं पेंटिंग बनाया गया है। और एक पेंटिंग बनाई है, यह बगवान अपने गायों के साथ, पीछे हजारों गायों चल रही है। कृष्णमदाम ने गायों पर गळे लगा रखा है घायों के सरपर सींग में सोने के खढ़ा चड़ा हुआ है उन सुन्दर कंगन पहने रखे हैं अब इसमें क्या समझे ना मतरी है साफ समझ मा रहा है बल्गि समझ के emotion पैदा हो रहे हैं ब्राह्मने देवाई गौ ब्राह्मने इतायचा जगत इतायच खृष्णा गोविंदा आए नम नम साफ समझ मा रहा है तो दिमाग जब complex हो जाता है तो सीधी बात ना तो करता है नहीं उसको सीधी बात समझ बाती है व लाइफ सीधी नहीं चली चीए तो यहां पर यह दिख रहा है महापर को बार-बार कहा है क्या मतलब निखाला है आपने यही मतलब है मैं बाकी जानता हूं ना मैं जाना चानता हूं हम कहते है आई जी analysis करें आई अखवार पर चर्चा करें यह क्या भावत पढ़ रहे हैं म साइंस में गिर पढ़के आप कुछ नंबर लेके आगए आप साइंटिस बनने और जो साइंटिस बनना उन्हों नहीं क्या कर लिया है हजारो करोण लोगों का मिर्ति हो गई reaction से क्या क्या नहीं हो गया संसार में उसको चुपाया जाता है जो हमारी जितनी भी advancements हो रही है उससे होने वाले नुकसान को कौन बताता है कहीं बताता है अभी मैं सुन रहा था कि कोई किसी ने रिचार्ज कर लेकिन ऐसे रिचार दबा दी जाती है किसी ने रिसर्च कर रही है कि पॉर्णोग्राफी देखने से गंधी obscene videos and magazines देखने से doctors ने रिसर्च किया है scientists ने कि द एक्स्ट्रा पावर सप्लाई होगी तो कहते हैं कि जब आत्मी पॉर्नोग्राफी देखता है तो इतनी एक्साइटमेंट होती है कि ब्रेन उसको हैंडल नहीं कर पाता है और इस तरह से यह बारवर करता है तो धीरे-धीरे उसका बेन के हम कोई चरचे कहीं पर नहीं है में चरचा किव ओले ही है कैसे मैगजीन को निकालाता ठाइम पास संसार में जो नुकसान हो रहा है उसको कोई थोड़ी पेश करता है इस complexity से लेकिन क्यों कि बिक रहा है ना कौन जानता है कि संसार में क्या प्रपोकेंडा क्यों किया जा रहा है हम लोग इतना twisted है यह सोचते है शेयर मार्केट जान नहीं सकते आपकी price अप जा रहे है नीची जा रहे है कौन उसको क्यों पीछे है कौन उसको कर्रोर रुपे से लेकर influence कर रहा है नोबड़ी नोस इस तरह संसार में कैसे हमारी यह technology कैसे science कैसे यह जो पढ़ाई लिखाई की जा रही है और बरबात करती जा रही है I have a latest example of a known person जिसने so called भक्तों के संग को छोड़ा बच्चे की पारी है उसमें वहां से निकाला किसी बहुत बढ़िया स्कूल में डाला और आज दो साल के अंदर हमने देखा कि वह माता पिता रो रहे हैं क्योंकि उस लड़की के boyfriend बन चुके हैं घर में आ रहे हैं वह भार जा रही है तो यह जो इसका impact है यह हम सोच नहीं पाते हैं इन हारा बच्चा नहीं पढ़ पाएगा तो क्या होगा हमारा यहांनी पढ़ेगा बात में समझ माएगा बात में क्या समझ माइगा अभी देख लीजिया देखिए आस-पास क्या होगा तो इसी तरह से चैतने मापुरू ने उनको बड़ी सरलता समझाया कि ना तो मुझे की जाए शुच्यत्मिन चरिता मित की जाए शुक्रिष्म दाज का विराज की जाए